बच्चों, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग बहुत अच्छे हैं। देखिए, हम बोर्ड एग्जाम की तैयारी कर रहे थे और मैं आज आपके लिए एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आई हूँ जो हमारे बोर्ड के क्लास टेंथ का जो मॉडल पेपर है उसमें आया हुआ है। हालांकि बोर्ड के मॉडल पेपर में कुछ मिस्टेक्स थी, उन मिस्टेक्स को मैंने यहाँ के क्वेश्चन में करेक्ट कर दिया। Might be some printing mistakes वगैरह हो सकती हैं। तो हम देखिए, STORY WRITING है, STORY WRITING class tenth और नाइन्थ दोनों के लिए अप्रोप्रिएट है, दोनों के लिए इम्पोर्टेंट है। STORY WRITING में आपको क्वेश्चन पेपर में एक आउटलाइन दी हुई होती है और उसको आपको डेवलप करना होता है। आउटलाइन में जो खाली स्थान देते हैं उनको नहीं भरना है, सिर्फ आपको उन्हें प्रॉपरली डेवलप करना होता है। अब आउटलाइन जो है वो प्रेजेंट टेंस में होती है। हर स्टोरी का एक हेडिंग होता है और एक मॉरल होता है। टाइटल और मॉरल दोनों चीज़ें होती है, तो हम आज के वीडियो में वो भी करेंगे। पहले मैं आपके लिए आउटलाइन पढ़ लेती हूँ। आउटलाइन में कुछ करेक्शंस हैं तो वो मैंने कर दिए हैं। The a thief catch dash dash bring before the king dash dash the king order to hang him dash thief dash clever dash says dash a secret dash tree with golden fruits dash king become interested dash thief dash small pallets of gold dash tells dash shown by one dash who, uh, show, shown by one dash never steal anything. तो ये एक आउटलाइन है जिससे हमें एक्चुअली आउटलाइन स्टोरी का आइडिया देता है और उसमें हमें हेल्प के लिए कुछ वर्ड्स मिल जाते हैं। अब हम स्टोरी डेवलप करते हैं। तो स्टोरी का टाइटल मैंने दिया है अ WISE THIEF, एक बुद्धिमान चोर। ठीक है, तो अ WISE THIEF. अब हम स्टोरी शुरू करते हैं। Once a thief, T H I E F. देखिए, ज़्यादातर वर्ड जो हैं वो आपको स्टोरी में, आउटलाइन में लिखे हुए मिलेंगे। ठीक है, कुछ चीज़ें आपको याद करनी पड़ेंगी। तो पहली लाइन है once a thief was caught, C A U G H T, caught. He was brought, B R O U G H T, brought before the king. The king ordered, O R D E R E D, ordered to hang him. राजा ने उसको फांसी, हिम टिल डेथ।
मृत्यु तक उसको फांसी की सज़ा दी कि भाई उसको लटका दिया जाए। But the thief was very clever clever C L E V E R ठीक है? तो चोर जो था वो बहुत ही बुद्धिमान था। He said to the king उसने राजा से कहा that he knew T H sorry K N E W knew a secret S E C R E T a secret कि भाई उसे एक सीक्रेट uh, पता है, रहस्य पता है। He said he could grow a tree with golden fruits उसने कहा कि मुझे एक ऐसा पेड़ उगाना आता है जिसमें सोने के फल लगते हैं। ऑन हियरिंग दिस ये सुनकर the king became very interested in thief तो जब जब राजा ने सुना कि भाई चोर को ये आता है तो उसको भी बड़ा इंटरेस्ट आया कि भाई सोना किसको नहीं चाहिए। तो वो ये सुनकर राजा भी चोर में इंटरेस्ट लेने लगा। He said the thief to grow such a tree उसने चोर से कहा, ठीक है, ऐसा एक पेड़ उगाओ। The thief prepared P R E P A R E D prepared मतलब तैयार किए। Some small pellets P E L L E T S pellets मतलब छोटे छोटे बीज टाइप की चीज़ें तैयार की ऑफ़ गोल्ड सोने की छोटी छोटी पैलेट्स तैयार की। He told the king that these should be sown by the person who had never stolen anything. उसने राजा से कहा कि भाई ये जो पैलेट्स हैं, वो व्यक्ति उगाएगा वो बोएगा S O W N sown मतलब बोना, वो व्यक्ति बोएगा जिसने ज़िंदगी में कभी कोई चोरी नहीं की है। No person came forward including the king himself अब कोई आगे नहीं आया कि भाई मैं बीज बो दूँ, यहाँ तक कि राजा भी नहीं आया। The king thought that everybody had stolen something in life फिर राजा ने सारी स्थिति देख के सोचा कि भाई ज़िंदगी में किसी न किसी ने, हर व्यक्ति ने कोई न कोई चोरी ज़रूर की है। So he ordered to set the thief free with a promise ठीक है? तो उसने आदेश दिया कि चोर को आज़ाद छोड़ दिया जाए, लेकिन उससे वादा लिया not to steal any more in life कि आगे से ज़िंदगी में चोरी नहीं करेगा। अब ये कहानी है, इसका मॉरल है विजडम सेव्ड लाइफ बुद्धिमानी ने ज़िंदगी बचा दी। विजडम सेव्ड लाइफ ये कहानी है, आप इसको याद कीजिए। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे। Till then stay tuned with me thank you.